जब अचानक कार्डियक अरेस्ट के शिकार व्यक्ती की मदद करने की बात आती है तो सभी आटोमेटेड एक्स्टर्नल डीफिब्रिलेटर एडी एक जैसे नहीं होते हैं डेफी पाँच एस एडी वास्तविक समय के निर्देशों और उप्योग करता के अनुकूल बचाव दल की सहायता करता है चिकित्सा पेशेवरो द्वारा अनुशनसित मेडिटेक डेफी पाँच एस में बच्चों की शक्ती को कम करने और हृदय की मास पेशियों को जलने से बचाने के लिए बाल चिकित्सा मोर बटन है ए लेडी संके तक निर्देशों का पालन करने में मदद करते हैं कम्प्यूटर में डेटा ट्रांसफर के लिए इंफ्रारेड चुनने के लिए दो भाशाए पांच वॉल्यूम्स तर ताकि आप आवाज को सपष्ट रूप से सुन सकें और कहीं भी डिवाइस का उपियोग कर सकें ए डी उपियोग के लिए तयार है या नहीं यह निर्धारित करने में आपकी मदद करने के लिए डेफी पांच इसमें दैनिक, सापताहिक और मासिक स्वपरीक्षण है यह एक AD Carry Bag के साथ आता है जो आपको डिवाइस को बाहर निकाले बिना उपियोग करने की अनुमती देता है इसमें प्राथमिक चिकित सा किट के लिए एक कमपार्टमेंट है और इसे पानी और धूल से बचाने के लिए AD Electrode Socket के लिए एक सुरक्षित कमपार्टमेंट है साथ ही रात में उपियोग के लिए चिंतनशील संकेत भी है एक कम्प्यूटर सॉफ्टवेर डेफी सॉफ्ट जो डिवाइस के साथ आता है स्थिती की जानकारी प्रदर्शित करता है जिसे डेफी 5S के उपियोग के दौरान एक सेस किया जा सकता है जैसे कि घटना का समय, विवर्ण और रोगी का इलेक्ट्रो कार्डियोग्राम, कम्प्यूटर सॉफ्टवेर के माध्यम से संकेतों की भाषा और वॉल्यूम को भी बदला जा सकता है जब आए एक नजर डालते हैं AD-डेफी 5S पर संचार पोर्ट PC को डेटा ट्रांस्मिशन के लिए एक इन्फ्रारेड पोर्ट स्थिती LED संकेतत यह निर्देशों का पालन करने में मदद करता है शॉक बटन पूरी तरह से चार्ज होने पर दबाने के लिए कहा और लाल रंग में चमकता है आउट स्पीकर मार्कदर्शन संकेतों के लिए मोड बटन, चाइल्ड मोड या वयस्क मोड के लिए पावर रेंज का चयन करने के लिए AD के आरामदायक ले जाने और आसानी से पकड़ने के लिए हैंड कैरी अन आफ बटन डिवाइस को अन और आफ करने के लिए और AD को PC से कनेक्ट करें इलेक्ट्रोड सॉकेट इलेक्ट्रोड को AD से जोडने के लिए द्रिश निर्देश कदम दर कदम मार्क दर्शन और मदद करने के लिए डिवाइस केस हार्ड में उच्च शक्ती है, हलका है और लोच और प्रतिरोध प्रदान करता है यदि कोई बेहोश है तो आपको पहले यह देखना चाहिए कि क्या वे सास ले रहे हैं और उत्तेजनाओं का जवाब दे रहे हैं अगर वह जवाब नहीं देता आपको तुरंट आपात कालीन सेवा के नंबर पर कॉल करना चाहिए और मामले और उसके स्थान का संकेट देना चाहिए छाती की हरकत पर ध्यान दें और सास लेने की आवाज सुनें, फिर महसूस करें कि मुह से हवा निकल रही है श्वासनली के बगल में तरजनी और मध्यमा उंगलियों को गर्दन पर रखकर या रेडियल धमनी के उपर हड़ी और कंडरा के बीच दो अंगुलियों को रखकर हताहत की नाड़ी की जाच करें जितनी जल्दी हो सके CPR शुरू करें क्योंकि 10 मिनट के बाद मस्तिश्क क्षती अप्रिवर्तनिय है और आप जानते हैं कि पीडित को बचाना वास्तव में आपके हाथ में है CPR के दोरान खून चलने में थोड़ा समय लगता है इसलिए मस्तिश्क में रक्त प्रवाहित करने के लिए दबाव बढ़ाने के लिए जोर से और तेजी से धक्का देना बहुत जरूरी है फ्रिदय को संकुचित करने के लिए कम से कम 5 सेंटीमीटर गहरा धक्का दें और रक्त को बाहर निकलने दें रक्त प्रवाह को बनाए रखने के लिए प्रती मिनट एक सो से एक सो बीस बार का दबाव आवश्यक है आकस्मिक को बचाने के लिए दो सांसे तयार करें पहली सांस को एक सेकंड के लिए रोक कर देखें कि छाती उपर उठती है या नहीं अगर चाती ऊपर उठती है, तो दूसरी सांस दें यदि चाती नहीं उठती है, तो सिर को जुकाएं और ठुड़ी को ऊपर उठाएं, फिर दूसरी सांस दें एक चक्र में 30 chest compression होते हैं और उसके बाद ventilation के दो चक्र होते हैं सावधान रहें की बहुत अधिक सांसें नले या बहुत अधिक सांस नले रक्त प्रवाह को बहाल करने के लिए छाती को संकुचित करना जारी रखें छाती के 30 संकुचन और उसके बाद 2 संबातन देफी 5 S AD के चालू होने के बाद यहां आवाज के संकेतों का पालन करके बात करना शुरू कर देगा आपको वयस किया बाल रोग के लिए मोड का चयन करना होगा आपको प्लास्टिक शीट पर दिखाए गए अनुसार पैड को रोगी के नंगे सीने पर रखने का निर्देश दिया जाएगा तब आपको निर्देश दिया जाएगा कि रोगी से दूर रहें और उसे स्पर्ष न करें जबकि डेफी 5S रिदय की लाइका विशलेशन करता है रोगी के सीने से कपड़े उतारें इलेक्ट्रोड की पैकेजिंग खोलें सुरक्षात्मक फिल्म से इलेक्ट्रोड निकालें यदी पीडित वयस्क है इलेक्ट्रोड को उपरी दाय चाती और निचले बाय चाती पर रखें बच्चे पर इलेक्ट्रोड संलग्न करने के दो तरीके हैं अगर बच्चे का शरीर बढ़ा है इलेक्ट्रोड को वयस्क स्थान पर रखें, यदि दो इलेक्ट्रोड स्पर्ष नहीं कर रहे हैं अगर बच्चे का शरीर छोटा है एक पैड छाती के बीच में और दूसरा पीठ पर रखें यदी रोगी का शरीर छोटा है और दो इलेक्ट्रोड्स पर्ष कर रही हैं यदी लए इस तरह दिखती है तो आप देख सकते हैं कि हृदय अब प्रभावी धंग से रक्त पंप नहीं कर रहा है यह एक घातक लए है और इसे जल्दी से रोकना चाहिए जब देफी 5S स्वचालित डिफाइबरिलेटर दिल की लएका विशलेशन करता है और इस निशकर्ष पर पहुँचता है तो यहां आपको वोयस कमांड द्वारा रेड शॉक बटन दबाने के लिए प्रेरित करेगा देफी 5S डिवाइस दिल के माध्यम से एक विद्युत प्रवाह भेजता है और फिर से वापस आजाता है सदमे का उद्देश बहुत ही कम समय के लिए असंगठित हरदय ताल को पूरी तरह से रोकना और इसे सामान्य स्थिती में लोटने का मौका देना है अपना सर्वश्रिष्ट करें और हार नमाने देफी 5S स्वचालित बाहरी डिफिब्रिलेटर आपको किसी की जान बचाने का अफसर देता है देफी सॉफ्ट देफी सॉफ्ट एक कंप्यूटर सॉफ्ट्वेर है जो इन्फरारेड के माध्यम से भेजे गए डेटा के स्वागत का समर्थन करता है इलेक्ट्रो कार्डियोग्राफ तरंगों को पढ़ना देफी पांच एस की भाषा और आवास की मात्रा निर्धारित करना और रिकॉर्डिंग डेटा को सहेजना ओन्फ बटन को लंबे समय तक दबाने से इंफ्रारेड सिंसर चालू हो जाता है डेफी सॉफ्ट की भाषा चुनने के बाद डिवाईस का one डिवाईस का सीरियल नंबर दर्ष करें और डेफी सॉफ्ट के डेटा सिस्टम को सक्रिय करने के लिए ओन्फ बटन को देर तक दबाएं देफी सॉफ्ट देफी 5 एस के संचालन के दौरान दर्स की गई स्थिती की जानकारी प्रदर्शित करेगा जिसमें प्रकार, घटना का समय, विवर्ण और इलेक्ट्रो कार्डियोग्राफ तरंगे शामिल हैं इलेक्ट्रो कार्डियोग्राफ तरंग लाभ 5 मिमी, 10 मिमी या 20 मिमी पर सेट किया जा सकता है तरंग की गती 12.5 मिमी, 25 मिमी और 50 मिमी पर सेट की जा सकती है आप देटा को प्रेंट और सहेज भी सकते हैं